Hey guys, welcome to the walk around. मेरा नाम है हाशिम और स्वागत है आपका आज की इस वीडियो में। और आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे इंडिया में मिलने वाली CNG कार्स की। दोस्तों, पेट्रोल और डीजल की प्राइसेस काफ़ी तेज़ी से इंक्रीज़ हो रही है दिन ब दिन और इसी वजह से अब कस्टमर्स का रुझान CNG कार्स की तरफ काफ़ी तेज़ी से बढ़ रहा है। तो आज की इस वीडियो में हम जानेंगे कि फ़िलहाल इंडियन कार मार्केट में आपके पास कौन-कौन से factory fitted CNG cars के ऑप्शंस हैं और साथ ही साथ उनकी On road price क्या पड़ रही है। ध्यान रहे, ये On road price मैं आपको इंदौर मध्य प्रदेश की बता रहा हूँ। On road price अलग-अलग स्टेट और सिटी के हिसाब से थोड़ी ऊपर नीचे हो सकती है। तो बने रहिए इस वीडियो में मेरे साथ अंत तक, कहीं मत जाइए। वीडियो स्टार्ट करने से पहले हमेशा की तरह मेरी आपसे एक गुजारिश है कि अगर आप चैनल पर पहली बार आ रहे हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, क्योंकि आपका एक सब्सक्रिप्शन इस चैनल को अपार सफलता प्रदान कर सकता है। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं बिना किसी देरी के। तो सबसे पहली CNG कार जो है वो है अल्टो 800 CNG। अगर आपका बजट 5 लाख रुपए के आसपास है और ऐसे में चाहते हैं आप कोई एक factory fitted CNG कार, तो आपके लिए है अल्टो 800 CNG। ये गाड़ी आपको दो वेरिएंट्स में मिलती है, LXI और LXI optional. इस गाड़ी में आपको मिलता है एक 800 सीसी का 3 सिलेंडर पेट्रोल इंजन जो पेट्रोल पर 48 PS और 69 न्यूटन मीटर का टॉर्क जनरेट करता है और CNG पर 40 PS और 60 न्यूटन मीटर का टॉर्क जनरेट करता है। ये इंजन 5 स्पीड मैनुअल ट्रांसमिशन के साथ आता है और इस इंजन की mileage है 22.05 kmpl ARAI petrol पर और 31.59 किलोमीटर पर केजी ARAI CNG पर। अब On road price की बात करें तो इसकी On road price है चार लाख चौरानवे हज़ार रुपये on road LXI CNG लेते हैं तो, और चार लाख निन्यानवे हज़ार रुपये ऑन रोड अगर LXI optional CNG लेते हैं तो। तो अगली factory fitted CNG car है आपके लिए मारुति की ही एस्प्रेसो। अगर आपका बजट है साढ़े पाँच से पौने छः लाख रुपए और ऐसे में चाहते हैं एक factory fitted CNG car, तो आपके लिए है एस्प्रेसो CNG। ये गाड़ी आपको चार वेरिएंट्स में CNG ऑप्शन के साथ मिलती है, LXI, LXI optional, VXI और VXI optional. इस गाड़ी में आपको मिलता है एक 1 लीटर का 3 cylinder K series petrol engine जो पेट्रोल पर 68 PS और 90 न्यूटन मीटर का टॉर्क जनरेट करता है और CNG पर 59 PS और 78 न्यूटन मीटर का टॉर्क जनरेट करता है। ये इंजन 5 स्पीड मैनुअल ट्रांसमिशन के साथ आता है और इस इंजन की mileage है 21.4 kmpl ARAI petrol पर और 31.2 किलोमीटर पर केजी ARAI CNG पर। अब On road price की बात करें तो इसकी On road price है पाँच लाख तिरालीस हज़ार रुपये on road LXI CNG की और पाँच लाख उनचास हज़ार रुपये ऑन रोड अगर LXI optional CNG लेते हैं तो। एस्प्रेसो के सेकंड टॉप वेरिएंट में भी आपको CNG का ऑप्शन मिल जाता है, जिसकी प्राइस है पाँच लाख सत्तर हज़ार रुपये on road VXI CNG और पाँच लाख छिहत्तर हज़ार रुपये ऑन रोड अगर VXI optional CNG लेते हैं तो।
अगली factory fitted CNG कार भी मारुति की तरफ से ही है, जिसका नाम है मारुति इको। अगर आपको फैमिली पर्पस के साथ साथ कमर्शियल पर्पस के हिसाब से भी एक factory fitted CNG car चाहिए तो आपके लिए है मारुति इको CNG। ये गाड़ी आपको फाइव सीटर वेरिएंट में CNG ऑप्शन के साथ मिलती है। इस गाड़ी में आपको मिलता है एक 1.2 लीटर का फोर सिलेंडर पेट्रोल इंजन, जो पेट्रोल पर 73 पीएस और 98 न्यूटन मीटर का टॉर्क जनरेट करता है और CNG पर 63 पीएस और 85 न्यूटन मीटर का टॉर्क जनरेट करता है। ये इंजन फाइव स्पीड मैनुअल ट्रांसमिशन के साथ आता है और इस इंजन की mileage है 15.37 kmpl ARAI petrol पर और 20.88 किलोमीटर पर केजी ARAI CNG पर। अब On road price की बात करें तो इको फाइव सीटर CNG की प्राइस है पाँच लाख चौरासी हज़ार रुपये ऑन रोड। उसके बाद अगली factory fitted CNG कार है मारुति की ही वैगनआर। अगर आपका बजट है छः लाख रुपए और चाहते हैं एक factory fitted CNG कार तो इस बजट में आपके लिए है वैगनआर CNG. ये गाड़ी आपको दो वेरिएंट्स में CNG ऑप्शन के साथ मिलती है, LXI और LXI optional. इस गाड़ी में आपको मिलता है एक वन लीटर का थ्री सिलेंडर पेट्रोल इंजन जो पेट्रोल पर एट्टी सिक्सटी एट पी एस और नाइन्टी न्यूटन मीटर का टॉर्क जनरेट करता है और CNG पर फिफ्टी नाइन पी एस और सेवेंटी एट न्यूटन मीटर का टॉर्क जनरेट करता है। ये इंजन फाइव स्पीड मैनुअल ट्रांसमिशन के साथ आता है और इस इंजन की mileage है twenty one point seven nine K M P L A R A I petrol पर और thirty two point five two kilometre पर K G A R A I C N G पर। अब On road price की बात करें तो इसकी प्राइस है छः लाख छः हज़ार रुपये on road L X I C N G की और अगर L X I optional C N G लेते हैं तो उसकी प्राइस है छः लाख तेरह हज़ार रुपये ऑन रोड। अगली factory fitted CNG कार है मारुति की सेलेरियो। अगर आपका बजट है सवा छः लाख रुपए के आसपास और आपकी रिक्वायरमेंट है एक factory fitted CNG कार और ऐसे में आपको वैगनार का टॉल बॉय डिज़ाइन पसंद नहीं आ रहा है तो आपके लिए मार्केट में सेलेरियो CNG का भी एक ऑप्शन है। ये गाड़ी आपको दो वेरिएंट्स में CNG ऑप्शन के साथ मिलती है, VXI और VXI optional. इस गाड़ी में आपको मिलता है एक वन लीटर का three cylinder K series petrol engine जो पेट्रोल पर 68 PS और 90 न्यूटन मीटर का टॉर्क जनरेट करता है और CNG पर 59 PS और 78 न्यूटन मीटर का टॉर्क जनरेट करता है। ये engine five speed manual transmission के साथ आता है और इस इंजन की mileage है 21.63 K M P L A R A I petrol पर और 30.47 किलोमीटर पर K G A R A I C N G पर। On road price की बात करें तो इसकी प्राइस है छः लाख पैंतीस हज़ार रुपये on road V X I C N G की और अगर V X I optional C N G लेते हैं तो छः लाख इकतालीस हज़ार रुपये ऑन रोड। अगली factory fitted CNG car है Hyundai की सेंट्रो। अगर आपको एक फोर सिलेंडर इंजन के साथ और feature loaded entry level hatchback car चाहिए with factory fitted CNG kit तो आपके लिए मार्केट में सेंट्रो का भी ऑप्शन है। ये गाड़ी आपको दो वेरिएंट्स में CNG ऑप्शन के साथ मिलती है, मैग्ना और स्पोर्ट्स। इस गाड़ी में आपको मिलता है एक 1.1 लीटर का फोर सिलेंडर पेट्रोल इंजन जो पेट्रोल पर 69 PS और 99 न्यूटन मीटर का टॉर्क जनरेट करता है और CNG पर 59 PS और 85 न्यूटन मीटर का टॉर्क जनरेट करता है। ये engine five speed manual transmission के साथ आता है और इस इंजन की mileage है 20.3 K M P L A R A I petrol पर और 30.48 किलोमीटर पर K G A R A I C पर। On road price की बात करें तो इसकी प्राइस है छः लाख छप्पन हज़ार रुपये ऑन रोड मैग्ना CNG की, और अगर स्पोर्ट्स CNG लेते हैं तो छः लाख इकहत्तर हज़ार रुपये ऑन रोड। अगली Factory Fitted CNG कार है Hyundai की ग्रैंड आई टेन नियोस। अगर आपको एक प्रॉपर हैचबैक कार चाहिए with factory fitted CNG kit तो आपके पास ग्रैंड आई टेन नियोस का ही ऑप्शन है फिलहाल इस सेगमेंट में। ये गाड़ी आपको दो वेरिएंट्स में CNG ऑप्शन के साथ मिलती है, मैग्ना और स्पोर्ट्स। इस गाड़ी में आपको मिलता है एक 1.2 लीटर का फोर सिलेंडर पेट्रोल इंजन जो पेट्रोल पर 83 पीएस और 113 न्यूटन मीटर का टॉर्क जनरेट करता है और CNG पर 69 पीएस और 98 न्यूटन मीटर का टॉर्क जनरेट करता है। ये इंजन 5 स्पीड मैनुअल ट्रांसमिशन के साथ आता है और इस इंजन की mileage है 20.5 K M P L A R A I petrol पर और 28.40 किलोमीटर पर K G A R A I C N G पर। On road price की बात करें तो इसकी प्राइस है सात लाख सत्तावन हज़ार रुपये ऑन रोड मैग्ना CNG की, और अगर स्पोर्ट्स CNG लेते हैं तो आठ लाख सोलह हज़ार रुपये ऑन रोड। अगली Factory Fitted CNG कार जो है वो है Hyundai की ऑरा। अगर आपको एक सब फोर मीटर कॉम्पैक्ट सेडान चाहिए with factory fitted CNG kit तो आपके पास इस सेगमेंट में सिर्फ और सिर्फ एक ही ऑप्शन है फिलहाल, और वो है Hyundai की ऑरा। ये गाड़ी आपको एक ही वेरिएंट में CNG ऑप्शन के साथ आती है और वो है इसका मिड वेरिएंट यानी कि एस वेरिएंट। इस गाड़ी में आपको मिलता है एक 1.2 लीटर का फोर सिलेंडर पेट्रोल इंजन जो पेट्रोल पर 83 पीएस और 113 न्यूटन मीटर का टॉर्क जनरेट करता है और CNG पर 69 पीएस और 98 न्यूटन मीटर का टॉर्क जनरेट करता है। ये इंजन 5 स्पीड मैनुअल ट्रांसमिशन के साथ आता है और इस इंजन की mileage है 20.5 K M P L A R A I petrol पर और 28.40 किलोमीटर पर K G A R A I C N G पर। अब अगर On road price की बात करें तो Hyundai Aura S C N G की प्राइस है आठ लाख सत्ताईस हज़ार रुपये ऑन रोड। अगली Factory Fitted CNG कार है मारुति की अर्टिगा। अगर आपको एक सेवन सीटर एमपीवी चाहिए with factory fitted CNG kit तो ऐसे में आपके लिए मार्केट में अर्टिगा मौजूद है। ये गाड़ी आपको सिर्फ एक ही वेरिएंट में CNG ऑप्शन के साथ मिलती है और वो है इसका मिड वेरिएंट यानी कि वीएक्सआई वेरिएंट। इस गाड़ी में आपको मिलता है एक 1.5 लीटर का फोर सिलेंडर पेट्रोल इंजन जो पेट्रोल पर 104 पीएस और 138 न्यूटन मीटर का टॉर्क जनरेट करता है और CNG पर 92 पीएस और 122 न्यूटन मीटर का टॉर्क जनरेट करता है और ये इंजन 5 स्पीड मैनुअल ट्रांसमिशन के साथ आता है और इस इंजन की mileage है 19.01 K M P L A R A I petrol पर और 26.08 किलोमीटर पर K G A R A I C N G पर। अब अगर On road price की बात करें तो अर्टिगा V X I C N G की प्राइस है दस लाख सोलह हज़ार रुपये ऑन रोड। तो दोस्तों ये तो थी वो कार्स जो आपको फिलहाल factory fitted CNG kit के साथ मिल रही है इंडियन कार मार्केट में। अभी आने वाले वक्त में और भी कुछ cars factory fitted CNG kit के साथ आने वाली हैं, उस पर हम अलग से एक वीडियो बहुत जल्द बनाएंगे। फिलहाल के लिए इस वीडियो में इतना ही। I hope ये वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक और शेयर कीजिए अपने सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स के ज़रिए। मैं मिलूंगा आपसे अगली वीडियो में एक और नए टॉपिक के साथ। तो जब तक के लिए मुझे दीजिए इजाज़त। Bye bye, take care, drive safe, thank you, जय हिंद, जय भारत।